हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के IIT JEE और NEET चैनल पे। जी आज एक बात करेंगे एक नए चैप्टर की, एक नया पार्ट जो आज हम शुरू करने जा रहे हैं, and it's all about the laws of motion. So क्या है laws of motion, क्या पढ़ेंगे इस चैप्टर में, क्यों पढ़ेंगे इस चैप्टर को, ये सारी बातें अभी हम चर्चा करते हैं। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा प्यारा सा इंट्रोडक्शन ये मेरे बारे में है ना। मेरा नाम आशीष कपलेश, पिछले छह सालों से जेई एस्पिरेंट्स को पढ़ा रहा हूँ, मोर देन 50,000 स्टूडेंट्स को पढ़ा चुका हूँ। और ये जो मेरा एक्सपीरियंस है आपके लिए फायदेमंद होगा अगर मेरी कही हुई बातों को फॉलो करोगे तो। बेटा जो भी चीज है देखो, क्योंकि एक नया चैप्टर शुरू हो रहा है, मुझे पता है कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने पुराने कोई चैप्टर नहीं देखे होंगे, तो वो पूछ होंगे क्या पुराना चैप्टर भी इंपॉर्टेंट है क्या। कोई बात नहीं, इंपॉर्टेंट है, लेकिन जहां पे पुराने चैप्टर की कोई बातें आएगी मैं रिकॉल जरूर कराऊंगा उन चीजों को, ताकि अगर आपको वो चैप्टर नहीं भी आता है तो थोड़ा बहुत चीजें आप मैच कर सको उसके साथ, ठीक है। दूसरी चीज, जब भी कोई चैप्टर शुरू होता है मेक श्योर आप फिर से एक हैबिट डालो कि एक नया पार्ट शुरू हो रहा है, एक नए तरीके से कैसे शुरुआत कर रहे हो आप लोग। पुराने चैप्टरों में आपने जो गलतियां करी वो इस चैप्टर में नहीं करेंगे। जो भी गलतियां आपने पुराने चैप्टर्स में करी है उनसे चीजें सीखो और इस बार और इंप्रूव करो उसको, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपसे कहना चाहता हूं वो यही है कि जब भी मैं आपको यहाँ पे जो चीजें पढ़ा रहा हूं, जैसे आज जो भी चीजें मैं पढ़ाऊंगा उनके नोट्स बनाना जरूरी है बेटा। अपने हाथों से चीजों को लिखोगे तो लॉन्ग टर्म तक वो याद रहेगी और आपके लिए ही बेनिफिशियल है, क्योंकि बाद में आपको अपनी लिखावट ही समझ आती है, किसी और की लिखावट समझ नहीं आती। इसके अलावा आपको आफ्टर this lecture DPP मिलेगा, तो डीपीपी डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम के क्वेश्चंस को सॉल्व करना जरूरी है। इनकेस किसी क्वेश्चन में आप फंस जाते हो तो उसका वीडियो सॉल्यूशन मैं बनाऊंगा, तो वो वीडियो सॉल्यूशन भी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, तो आप वो वीडियो सॉल्यूशन से भी हेल्प ले सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराता हूं, जैसे ये थ्योरी वाला पार्ट हमारा कंप्लीट हो जाएगा तो तीन चार सेशंस में आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराता हूं, जिसमें मेंस के, एडवांस के सारे लेवल के क्वेश्चंस मैं कवर करते हुए चलूंगा, ठीक है। तो ऐसा करने से आपको पता चलता है कि पूरे चैप्टर से किस प्रकार के सवाल हमसे पूछे जा सकते हैं। तो ये सारी जो चीजें मैं आपको करा रहा हूं बेटा, अगर मेरे साथ साथ प्रॉपर तरीके से करते हुए चलोगे इन क्वेश्चंस को सॉल्व तो फायदा आप लोगों को है। आगे जाके आपके पास कोई बैकलॉग नहीं रहेगा। ऐसा नहीं रहेगा कि सर मेरा वो चैप्टर तो कंप्लीट ही नहीं हुआ, ये तो किया ही नहीं मैंने, वो तो किया ही नहीं। मैं सारी चीजें अभी चैप्टर के साथ ही कंप्लीट करूंगा और अगर आपने मेरे साथ में कंप्लीट करी तो आपको ही फायदा है, लास्ट में जाके कोई बर्डन नहीं रहेगा आप पे, ठीक है। तो बस इस पैटर्न को फॉलो करो शिद्दत के साथ, तो आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऐसा मत करो कि यार एक दो हफ्ते या दो तीन महीने हफ्ते के लिए आपने इस चीज को फॉलो करके उसके बाद आप भूल गए, दोस्तों के साथ घूमने लग गए, पिक्चर देखने चल गए, ये सब करने लग गए। ऐसा मत करना प्लीज, ठीक है। सो मेक श्योर जो भी बातें यहाँ पे बोलूंगा, पढ़ाऊंगा, क्वेश्चंस कराऊंगा, वो आपके नोट्स में होना चाहिए, जरूरी है, ठीक है। तो चलिए भाई शुरू करते हैं आज का अमेजिंग सेशन। तो भाई न्यूटन फर्स्ट लॉ, लेकिन मैं चाहता हूं कि न्यूटन फर्स्ट लॉ से पहले मैं आपको कुछ बेसिक सा एक छोटा सा इंट्रोडक्शन अबाउट this chapter दे दूं। बेटा पिछले चैप्टर में हमने जो बात करी थी it's all about the kinematics. Kinematics में क्या पढ़ा था आपने? काइनेमेटिक्स में आपने मोशन के बारे में स्टडी किया था।
इससे लास्ट चैप्टर जो था बेटा काइनामेटिक्स था। काइनामेटिक्स में जिसमें आपने वो पढ़ा था, याद हो तो आपको, मोशन इन वन डायमेंशन पढ़ा था, मोशन इन वन डी। इसके बाद आपने पढ़ा था मोशन इन टू डी, जिसमें प्रोजेक्टाइल मोशन आया था। याद आ रहा है कुछ? Motion in two D, projectile motion. हाँ सर बिल्कुल, ये सारी बातें हम पढ़े थे। अच्छा, जब आपने ये चैप्टर्स पढ़े थे तो आपने क्या-क्या चीजें पढ़ी इस चैप्टर में? ये दो दो चैप्टर्स आपने पढ़े थे, इनमें क्या-क्या चीजें पढ़ी आपने? सर हमने पढ़ा डिस्टेंस के बारे में, हमने डिस्प्लेसमेंट के बारे में पढ़ा, हमने स्पीड के बारे में पढ़ा, हमने वेलोसिटी के बारे में पढ़ा, एक्सेलरेशन के बारे में, average velocity, average speed, instantaneous speed, instantaneous velocity, average acceleration और इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। ये सारी चीजें पढ़ के हमें किसी भी ऑब्जेक्ट के मोशन के बारे में पता चल रहा था कि अच्छा भाई कोई ऑब्जेक्ट अगर चल रहा है तो उसने कितना डिस्प्लेसमेंट कवर किया होगा, अगर कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है तो उसका एक्सेलरेशन क्या हो सकता है, अगर कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है तो उसकी वेलोसिटी क्या हो सकती है। तो ओवरऑल जब हम काइनेमेटिक्स के बारे में पढ़ रहे थे, जब हम ये चैप्टर काइनेमेटिक्स का पार्ट कवर कर रहे थे, तो we just studied about the motion of an object, है ना। तो इस चैप्टर में हमने किसी भी ऑब्जेक्ट के मोशन के बारे में स्टडी किया था, हमने किसी ऑब्जेक्ट के मोशन के बारे में स्टडी किए थे, है ना, कि सर वो ऑब्जेक्ट कैसे चलता है, चल रहा है तो कितनी स्पीड होगी, डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया, डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, कितने टाइम में जाके रुक जाएगा, ये सारी चीज हमने इस चैप्टर में कवर की थी। एक चीज जो अभी भी हमारे दिमाग में चलती है, मुझे नहीं पता तुम्हारे दिमाग में चलती है कि नहीं चलती, लेकिन मेरे दिमाग में चली, और वो जो थॉट था वो ये था कि यार ये ऑब्जेक्ट अगर चल रहा था, अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन कर रहा था तो मोशन क्यों किया उसने? अगर कोई ऑब्जेक्ट अगर चलता भी है तो वो चल क्यों रहा है, कैसे चल रहा है, वो किसकी वजह से चल रहा है वो? तुम भी जानते हो, मैं भी जानता हूं, हर चीज का कोई मकसद होता है ना। सपोज करो I am if I am having this book, मेरे पास अभी एक मेरी किताब है, मेरी प्यारी एच सी वर्मा, तो मैं तो पता ही होगा मैं एच सी वर्मा भी सॉल्व कराता हूँ, है ना। एनीवे चलो, so if I am having this book, काफी पुरानी होगी, मेरे जमाने की है, तो कोई बात नहीं। So if I am having this book, और अगर मैं इसको यहीं छोड़ दूं तो यहीं तो रहेगी। हाँ बिल्कुल, कल आके देखोगे तो भी यहीं मिलेगी, परसों आके देखोगे तो भी यहीं मिलेगी, अरे तुम एक साल बाद आके देखोगे तो भी यहीं मिलेगी, और अगर तुम दस साल बाद आके देखोगे तो भी यहीं मिलेगी, है ना। तो ये बुक अगर मैंने एक जगह पे रख दी तो वो बुक यहीं रहती है।
जब तक कि मैं इसको ऐसे उठा के कहीं और ना रख दूं जाके। समझना बात को। कोई भी ऑब्जेक्ट का जो मोशन होता है, जैसे अभी ये बुक है, है ना सर, ये बुक रेस्ट पे है। अगर मैं इस बुक को मूव करवाना चाहता हूं तो मुझे क्या करना पड़ेगा? इसको धक्का मारना पड़ेगा या फिर इस बुक को पकड़ के खींचना पड़ेगा, करना पड़ेगा ना ऐसा कुछ। तो वही तो बोल रहा हूं मैं, अगर कोई बुक हमारे पास अवेलेबल है या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, वाटर बॉटल, बुक, टेबल पे रखी हुई किताब या फिर कोई पेन, कुछ भी, what ever you have. तो अगर हम उसकी बात करें तो अगर वो एक जगह पे है तो वो वहीं पे ही रहेगी। अगर आप उसको मूव कराना चाहते हो, अगर आप उसको मोशन प्रोवाइड कराना चाहते हो तो आपको कुछ करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? या तो इसको पकड़ के मैं धक्का मार दूं या मैं इसको पकड़ के खींच लूं। तो बेटा अगर किसी ऑब्जेक्ट को मोशन प्रोवाइड कराना है तो आपको या तो उसे धक्का मारना पड़ेगा या फिर उसे पुल करना पड़ेगा, करना पड़ेगा ना। तो अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन कर रहा है तो उसके पीछे क्या वजह है, कौन है जो उसको मोशन करवा रहा है, उसके बारे में ये जो चीज है ना जो मोशन करवा रही है उसके बारे में जो स्टडी होती है ना वो इस चैप्टर laws of motion में पढ़ेंगे। तो ये जो रीजन है बेटा ये कौन बताता है हमें? ये बताता है laws of motion में। तो ये जो रीजन है बेटा इसको हम पढ़ेंगे laws of motion में, ठीक है। तो किसी भी ऑब्जेक्ट के मोशन का जो कॉज होता है, किसी भी ऑब्जेक्ट के मोशन का जो कॉज है उसके बारे में हम laws of motion में पढ़ते हैं। इस पे अगेन न्यूटन अंकल का रिसर्च रहा है, उन्होंने काफी स्टडी करी एंड हमें कुछ लॉज दिए जिनको कि कहते हैं न्यूटन laws of motion, तो उनके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसका पूरा नाम अगर लिखें so it is your Newton's laws of motion. पढ़ा तो होगा वैसे तुमने बचपन में भी इसके बारे में। तीन लॉज है जो कि न्यूटन अंकल ने हमें डिफाइन करके दिए थे। तो अगर कोई ऑब्जेक्ट को मोशन करवाना चाहते हो तो आपको उसको कुछ धक्का देना पड़ेगा या फिर उसको पुल करना पड़ेगा। ये जो चीज है धक्का देना या पुल करना, इसको क्या कहते हैं बेटा? इसको कहते हैं फोर्स, है ना। तो अब सीधी बात पे आते हैं, कोई बकवास नहीं करते हैं। सो द पॉइंट इज कि अगर किसी ऑब्जेक्ट को मोशन प्रोवाइड करवाना है तो आपको उस ऑब्जेक्ट को फोर्स लगाना पड़ेगा, उस ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाना पड़ेगा। फोर्स कैन बी इधर अ पुश और अ पुल। तो यही सारी बातें हमसे पहले किसने समझ ली थी? हमसे पहले यही सारी बातें न्यूटन अंकल ने समझी और उन्होंने दिए अपने तीन लॉज जिसमें उन्होंने एक्सप्लेन किया फोर्स को। तो यही सारी बातें न्यूटन अंकल ने हमसे पहले समझ ली थी और उन्होंने दिए अपने तीन लॉज जिसमें उन्होंने फोर्स को एक्सप्लेन किया। तो ये जो चैप्टर है बेटा laws of motion, it is all about the force.
तो ये जो चैप्टर हम पढ़ेंगे बेटा laws of motion, इसमें हम फोर्स के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो एक बात हमें समझ आ गई कि कोई भी ऑब्जेक्ट जब मोशन करता है तो उसके मोशन के पीछे वजह है कि उस ऑब्जेक्ट पे कोई फोर्स लग रहा होगा। अगर फोर्स नहीं है तो मोशन भी नहीं होगा, अगर फोर्स नहीं है तो कोई ऑब्जेक्ट मूव नहीं कर सकता, अगर फोर्स जीरो होता है तो बॉडी में मोशन नहीं होगा, बॉडी रेस्ट पे रहेगी। बॉडी मोशन में है यानी कि उसके ऊपर फोर्स लग रहा है, ठीक है। हम जब चलते हैं तो हमारे ऊपर भी फोर्स लगता है, वो फोर्सेस आगे पढ़ाऊंगा, फ्रिक्शन वगैरह की सारी कहानी आती है यहाँ पे, अभी उतनी डिटेलिंग में नहीं चलेंगे, अभी बहुत सिंपल सी बातें करेंगे कि भाई अगर हमारे पास कोई भी ऑब्जेक्ट है उसको अगर मोशन करवाना है तो हमें उसको धक्का मारना पड़ेगा या फिर पुल करना पड़ेगा, सीधे सा फंड है, ठीक है। ये सारी बातें हमसे पहले न्यूटन अंकल समझ चुके थे और उन्होंने ये सारी बातें डिफाइन करी अपने लॉज में। तीन लॉज न्यूटन अंकल ने दिए थे जिसमें उन्होंने फोर्स के बारे में बताया। तो पहला लॉ तो उन्होंने ऐसा डिफाइन किया था जिसमें फोर्स की डेफिनेशन दी उन्होंने कि फोर्स होता क्या है भाई। सेकंड लॉ में उन्होंने फोर्स के लिए कुछ स्पेसिफिक फॉर्मूलाज हमें डिफाइन करके दिए और तीसरे लॉ में उन्होंने फोर्स के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में हमें समझाया था। वो सारे लॉज हम पढ़ेंगे बारी बारी से, लेकिन उससे पहले मैं आपको फोर्स का थोड़ा सा ज्ञान देना चाहता हूं। बेटा हमारे पास जनरली जो फोर्स को डिफाइन करते हैं, ठीक है, तो तुम कुछ किताबें खोल के देखोगे वहां तुम्हें देखेगा फोर्स के क्लासिफिकेशन। बेसिकली जब हम फोर्स को क्लासिफाई करते हैं बेटा चार टुकड़ों में करते हैं। सबसे पहला टुकड़ा होता है बेटा यहाँ पे कॉन्टैक्ट फोर्सेस, या मैं लिखता हूं non contact forces, non contact forces. ये वो फोर्सेस है जो बिना टच किए लगाए जा सकते हैं एक दूसरे पे। फिर होता है बेटा कॉन्टैक्ट फोर्सेस। फिर एक क्लासिफिकेशन होता है जिसमें हम वीक फोर्स के बारे में बात करते हैं बेटा। फिर एक क्लासिफिकेशन होता है जिसमें हम न्यूक्लियर फोर्स के बारे में बात करते हैं। तो ऐसे हमने क्या है फोर्स को जनरली चार पार्ट में क्लासिफाई किया, non contact force, contact force, weak forces and nuclear forces. बेटा नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स में जो हमारे पास आते हैं वो है ग्रेविटेशनल फोर्स। अच्छा, ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में आपने सुना होगा थोड़ा बहुत। कहते हैं कि बेटा अगर कोई दो मास ऑब्जेक्ट एक दूसरे के पास रखे हों तो वो एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगाते हैं। सुना है इसके बारे में? ग्रेविटेशनल फोर्स नाम सुना है? नहीं सुना, कोई बात नहीं। इसके अलावा आता है बेटा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स कह देता हूं मैं, जिसमें दोनों आ जाएंगे। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स जिसमें बेटा दोनों टाइप के फोर्सेस कंसीडर किए जाते हैं, electrostatic as well as magnetic.
अब नॉन कॉन्टैक्ट क्यों नाम दिया गया, आप खुद ही सोचो कि दो मैग्नेट आपके पास में होते हैं, है ना। ये वाला जो आपने देखा होगा वो वाली चीज बताता हूं। दो मैग्नेट हमारे पास में है, अगर एक मैग्नेट को दूसरे के पास लेके जाएं तो वो अट्रैक्ट हो जाता है या फिर दूर भागता है, भागता है ना। दो मैग्नेट है, अगर दोनों को पास में लेके आए तो वो या तो खिंच के चला पास में आ जाता है या फिर दूर भाग जाता है, भागता है ना। तो सर ये मैग्नेट को पास में लेके आए थे, फिर भी इनके बीच में फोर्स आया इवन विदाउट द कॉन्टेक्ट, कोई कॉन्टेक्ट नहीं है दोनों के बीच में, बस दोनों मैग्नेट को पास में लेके आया, पास में लाने से ही वो एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगा रहे थे, या तो मैग्नेट को वो अट्रैक्ट कर लेगा या फिर उसको रिपेल करेगा। तो पास में लाने से, जस्ट पास में लाने से ये एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगा रहे हैं, टच नहीं किया एक दूसरे को भी, कॉन्टेक्ट में नहीं आए फिर भी फोर्स लगा रहे हैं। ऐसे फोर्सेस जो बिना कॉन्टेक्ट के लग जाए उनको नॉन कॉन्टेक्ट फोर्स कहेंगे बेटा। उनमें हमारे पास आता है gravitational force, electromagnetic force. Electromagnetic force में बेटा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी आ जाता है और मैग्नेटिक फोर्स भी आ जाता है। इलेक्ट्रोस्टैटिक, आप ये बात जानते हो कि पॉजिटिव चार्ज पॉजिटिव चार्ज को रिपेल करता है, पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज को अट्रैक्ट करता है। एक पॉजिटिव चार्ज के पास में अगर एक पॉजिटिव चार्ज लेके आओगे तो इसको दूर भगाएगा, एक पॉजिटिव चार्ज के पास अगर एक नेगेटिव चार्ज लेके आओगे तो अट्रैक्ट करेगा। इवन विदाउट टचिंग, कोई कांटेक्ट नहीं हुआ, ये चार्ज एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगा रहे हैं, तो ऐसे फोर्स को कहते हैं बेटा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, जो अगेन पार्ट होता है नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स का। ग्रेविटेशनल फोर्स, ये बात आप जानते हो कि अगर मैं छत से कूद जाऊं तो मैं अर्थ पे जाके गिरूंगा, है ना। अगर मैं छत से कूद जाऊं तो मैं नीचे जाके गिरूंगा, क्यों? क्योंकि अर्थ मुझे अट्रैक्ट कर रही है। अर्थ क्या कर रही है मुझे? अट्रैक्ट कर रही है अपनी तरफ। मेरे पास मास है, अर्थ के पास भी मास है, हम दोनों मास पार्टिकल्स के बीच में, हम दोनों मास ऑब्जेक्ट्स के बीच में एक फोर्स लगता है जिसको कहते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स, है ना। इसको क्या बोलते हैं? ग्रेविटेशनल फोर्स कहते हैं। मैं छत से कूद गया, मैं हवा में था, अर्थ के साथ कांटेक्ट में नहीं था, फिर भी अर्थ ने मुझे अट्रैक्ट कर लिया, तो बेटा ये क्या हो जाएगा? ग्रेविटेशनल फोर्स। बिना टच किए जो फोर्स लगा सकता है, that is the case of the non non contact forces. Clear है ये बातें? तो ऐसे फोर्सेस जो बिना टच किए लगाए जा सके एक दूसरे पे, that is called the non contact forces. मैं इनके बारे में थोड़ा बहुत आइडिया दे देता हूं। ये सुना होगा आपने, ये फॉर्मूला भी देखा होगा। ये एक मास पार्टिकल m1 होता है, ये मास पार्टिकल m2 होता है। अगर दोनों मास पार्टिकल्स के बीच का सेपरेशन r है तो यहां पे एक फोर्स लगता था, नाम सुना होगा वैसे तुम लोगों ने, और अगर नहीं सुना तो कोई बात नहीं, घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। इस पे एक पूरा चैप्टर है बेटा, ग्रेविटेशन पे पूरा एक चैप्टर है। तो आप देख सकते हो ये दोनों मास पार्टिकल्स जो है एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगाते हैं even without touching each other.
तो ऐसा कैसे कर लेते हैं? तो बेटा इसके लिए फील्ड की कहानी होती है। ये जनरली फील्ड क्रिएट कर लेते हैं अपने चारों तरफ। ये क्या कर लेते हैं? अपने चारों तरफ फील्ड क्रिएट कर लेते हैं, अपना इलाका बना लेते हैं अपना। बोलते हैं कि भाई हमारे इलाके में कोई आएगा तो हम उसको अट्रैक्ट कर लेंगे। तो ये बिना टच किए एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगाते हैं। वो कैसे लगाते हैं? अपना इलाका निर्धारित करके। तो उसमें क्या होता है कि भाई इलाका डिफाइन कर दिया उन्होंने, बोला हमारे इलाके में कोई भी आएगा तो हम उस पर फोर्स लगा देंगे। सेम कहानी चार्ज के साथ होती है। अगर यहां पे एक पॉजिटिव चार्ज है और यहां पे एक नेगेटिव चार्ज है, इस चार्ज का वैल्यू है Q1, इस चार्ज का वैल्यू है Q2, तो दोनों चार्जेस अगर r distance पे रखे गए हैं तो मेरे बच्चे यहां पे इनके बीच में भी एक फोर्स आता है, and the force is given by K Q1 Q2 divided by R square. इसके बारे में हम क्लास ट्वेल्थ में पढ़ेंगे, तो ऐसे घबराओ मत, बस ज्ञान की बात है, जस्ट फॉर द नॉलेज, आप नोट करते हुए चलना। इधर दो चार्जेस के बीच में लगने वाला फोर्स, दो मासेस के बीच में लगने वाला फोर्स, बेटा ये सारी बातें जो है क्लास ट्वेल्थ में पढ़ोगे। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स जो है ट्वेल्थ का पार्ट है, तो इसके लेके परेशान मत होना। ग्रेविटेशनल फोर्स जो होगा बेटा आप इलेवेंथ में ही पढ़ोगे, पूरा एक चैप्टर है इस पे, ठीक है, इस पे पूरा चैप्टर आएगा ग्रेविटेशन का, तो वहां हम इसको पढ़ाएंगे। फिर इसके अलावा बेटा कॉन्टैक्ट फोर्स आते हैं। कॉन्टैक्ट फोर्स में हम वो सारे फोर्सेस कंसीडर करते हैं जो कॉन्टैक्ट की वजह से आए। एज लाइक पहला फोर्स यहां पे हमारे पास आता है बेटा टेंशन फोर्स, दूसरा आता है नॉर्मल फोर्स, नॉर्मल रिएक्शन कहते हैं इसको, फिर आता है फ्रिक्शन, ठीक है। तो ये वो फोर्सेस हैं बेटा जो कि कांटेक्ट की वजह से आते हैं, ये वो फोर्सेस हैं जो कि कांटेक्ट की वजह से आते हैं, ठीक है। तो अगर यहां पे बॉडीज के बीच में कांटेक्ट है तो ये वाले फोर्सेस जैसे कि टेंशन, टेंशन कहां आता है वो भी मैं बताता हूं। टेंशन फोर्स तब आएगा जब आप एक रस्सी को पकड़ के खींचोगे। अगर एक रस्सी को पकड़ा और एकदम टाइट करके खींच दिया तो रस्सी के अंदर एक फोर्स डेवलप होता है, this is called as the tension force. तो मान लीजिए कोई रस्सी है मेरे पास, ये कोई रस्सी है बेटा हमारे पास, इस रस्सी को पकड़ के आपने यहां से खींच दिया, रस्सी को पकड़ के आपने ऐसे खींच दिया तो ये रस्सी टाइट हो जाएगी। तो जैसे रस्सी टाइट होगी तो रस्सी के अंदर किसी भी पॉइंट पे बेटा, रस्सी के अंदर किसी भी पॉइंट पे एक फोर्स डेवलप होता है जिसको कहते हैं टेंशन, ठीक है। तो कोई भी रस्सी होती है उसके अंदर जब आप उसको खींचोगे तो उसके अंदर एक फोर्स डेवलप होता है, that is called the tension force. तो बेसिकली ये रस्सी के मॉलिक्यूल्स के बीच में एक फोर्स लगता है, ठीक है। तो इनर फोर्सेस है बेसिकली ये रस्सी के मॉलिक्यूल्स के बीच में ये फोर्स लगता है, तो कॉन्टेक्ट होता है उनका आपस में, जिसकी वजह से फोर्स आता है। इसके अलावा नॉर्मल फोर्स होता है बेटा, जैसे नॉर्मल फोर्स की मैं बात करूं तो नॉर्मल फोर्स या फिर नॉर्मल रिएक्शन क्या होता है, एक ऑब्जेक्ट को अगर आपने टेबल पे रख दिया, एक ऑब्जेक्ट को अगर आपने किसी टेबल पे रखा है तो बेटा क्या वो ऑब्जेक्ट टेबल के साथ कांटेक्ट में है? क्या वो ऑब्जेक्ट टेबल के साथ कांटेक्ट में है? बिल्कुल है सर। तो ऑब्जेक्ट का कुछ मास होगा? हाँ सर बिल्कुल। ऑब्जेक्ट को अर्थ अपनी तरफ खींच रही होगी विद सम ग्रेविटी, बिल्कुल सर एमजी से। अब देखो क्या होता है, अर्थ ने टेबल बॉक्स को खींचा अपनी तरफ, अर्थ ने बॉक्स को खींचा अपनी तरफ, बॉक्स क्या करता है, टेबल को पुश करता है नीचे की तरफ। वैसे बात ऐसे ही तो होगा, अगर तुम कुर्सी पे बैठ जाओगे तो तुम कुर्सी को पुश कर रहे हो नीचे की तरफ, तो वैसे ये बॉक्स क्या करता है, टेबल को पुश करता है नीचे की तरफ। तो बदले में टेबल क्या करता है, इसके ऊपर एक फोर्स लगाता है जिसको कि कहते हैं नॉर्मल रिएक्शन। तो ये नॉर्मल रिएक्शन तभी आता है जब कांटेक्ट होता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे भी कांटेक्ट है इन दोनों के बीच में, तो इन दोनों के बीच में एक नॉर्मल रिएक्शन आएगा। So tension force, normal reaction. वैसे ही अगर मैं यहां पे इस ऑब्जेक्ट को मोशन प्रोवाइड करा दूं, कोई आदमी यहां से, अगर कोई आदमी यहां से इसको धक्का मारे इस तरफ, तो क्या होगा, इसके अंदर एक फ्रिक्शन आएगा बेटा, वो फ्रिक्शन का डायरेक्शन क्या होता है, वो फ्रिक्शन इस डायरेक्शन में आ जाएगा फिर। तो ये फ्रिक्शन क्या हो जाएगा बेटा, अगेन एक कांटेक्ट की वजह से। आपने देखा होगा घर पे जब बेड को खिसकाते हो तो बहुत जोर लगाना पड़ता है, तो वो जोर क्यों लगाना पड़ा, क्योंकि बेड जो है ग्राउंड के साथ कांटेक्ट में था, और बेड अगर ग्राउंड के साथ कांटेक्ट में है तो इसको मूव कराने के लिए बेटा यहां पे हमें एक्स्ट्रा फोर्स लगाना पड़ता है, क्योंकि यहां कौन है, फ्रिक्शन है। तो ये वो सारे फोर्सेस होते हैं जो कांटेक्ट की वजह से आते हैं। ये वो फोर्सेस थे जिनमें कोई कांटेक्ट नहीं हो रहा है, लेकिन ये वो फोर्सेस हैं जहां पे कांटेक्ट की जरूरत होती है। तो कुछ क्लासिफिकेशन है ये, अभी बस नोट करो, आगे जाके चैप्टर में जहां जहां काम आएगा वहां और डिटेल में पढ़ाऊंगा इसको। फिलहाल ये सारी बातें नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है भाई, चलिए भाई बहुत बढ़िया। तो ये सारे हमारे पास आते हैं कॉन्टैक्ट फोर्सेस में। इसके बाद जो अगला क्लासिफिकेशन है बेटा वो वीक फोर्स का होता है। वीक फोर्स हमारे लिए इतना कोई खास काम का नहीं है, क्योंकि इसके बारे में आप लोग केमिस्ट्री में पढ़ोगे, जैसे आपने पढ़ा होगा वंडरवॉल फोर्स वगैरह। ठीक है, तो यहाँ पे मैं स्पेलिंग लिख देता हूँ, I don't know the correct spell for this van der Waals. बचपन में पढ़ा था मैंने भी, जब तुम्हारी उम्र का था मैं तो। ठीक है, तो ये केमिस्ट्री का पार्ट है भाई, हमारे लिए इतना कोई खास काम का है नहीं, यहाँ पे नहीं पढ़ेंगे हम लोग इसको। ठीक है, तो वीक फोर्सेस में वंडरवॉल फोर्स वगैरह ये सब आते हैं, तो तुम देख लेना एक बार केमिस्ट्री में, तुम मुझसे ज्यादा जानते होंगे वैसे भी, अभिषेक सर पढ़ा रहे तो ज्यादा जानते ही होंगे। <laughs> एनीवे, चलिए भाई, apart from this we have the nuclear force. बेटा न्यूक्लियर फोर्स थोड़ा अब just by the name nucleus वाले लेवल पे आता है। ठीक है, तो किसी भी एटम की स्टेबिलिटी के लिए ये न्यूक्लियर फोर्स बहुत रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है, तो ये न्यूक्लियस जो फोर्स लगा रहा है बेसिकली, तो वो न्यूक्लियर फोर्स होता है। ठीक है, न्यूक्लियस में जो फोर्स लग रहा है that is the nuclear force actually. तो ये हमारे क्लास ट्वेल्थ का पार्ट है। अगेन न्यूक्लियर फोर्स हम पढ़ेंगे, सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्स यही होता है।
ये सारी चीजें हमारा इस बार जो मेन पाला पड़ने वाला है, जो हमारा, अ, जिसके बारे में इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे, it's all about the contact force, जिसमें टेंशन फोर्स पढ़ेंगे, नॉर्मल रिएक्शन पढ़ेंगे, फ्रिक्शन भी पढ़ेंगे। एक और आता है स्प्रिंग फोर्स, वो भी हम इसमें कवर कर लेंगे साथ में, ठीक है। एक और टाइप का फोर्स होता है स्प्रिंग फोर्स, जो स्प्रिंग के अंदर फोर्स लगता है, तो वो भी हम इसमें ही कवर कर लेंगे। और इस चैप्टर में हम कॉन्टैक्ट फोर्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये जो चैप्टर होगा मेनली कॉन्टैक्ट फोर्सेस पे होगा। इसके अलावा ग्रेविटेशन फोर्स क्लास इलेवेंथ में हम पढ़ेंगे, electrostatic force, magnetic force class twelfth में आएगा, न्यूक्लियर फोर्स क्लास ट्वेल्थ में आएगा, वीक फोर्सेस आप केमिस्ट्री में पढ़ ही लोगे। तो बस ये एक छोटा सा क्लासिफिकेशन है फोर्सेस का। ये सारी चीजें हमें पढ़नी है। टेंशन कब लगता है, कैसे लगता है, वैसे मैं और भी बताऊंगा डिटेल में, तुम चिंता बिल्कुल भी मत करना। नॉर्मल रिएक्शन मैंने आपको बताया कैसे लगता है, it is always perpendicular to the surface, ठीक है। तो नॉर्मल जो फोर्स होगा it is always, always perpendicular to the surface. बेटा नॉर्मल का नाम मतलब ही परपेंडिकुलर होता है ना, तो ये हमेशा सरफेस के क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। नॉर्मल बोलने का मतलब it is always perpendicular to the surface. Tension force इस टाइप का होगा, नॉर्मल फोर्स इस टाइप का होगा, फ्रिक्शन फोर्स ऐसे लगेगा। अगर आप बॉडी को इधर मोशन करा रहे हो तो फ्रिक्शन फोर्स इधर लग रहा है, ठीक है। चलिए भाई, समझ आती है सारी बातें। तो यही फोर्सेस का जो ज्ञान है, है ना, फोर्सेस का जो और फर्दर ज्ञान है, ये हम न्यूटन अंकल के लॉ से पढ़ते हैं। तो चलिए भाई शुरू करते हैं हमारी कहानी with the newtons first law of motion. तो न्यूटन का फर्स्ट लॉ क्या बोलता है भैया? न्यूटन अंकल का फर्स्ट लॉ हमसे बोलता है कि भाई साहब अगर तुम्हारे सामने एक डब्बा रखा हुआ है जो कि रेस्ट पे है, तुम्हारे सामने एक डब्बा रखा हुआ है जो कि रेस्ट पे है, तो ये डब्बा अगर रेस्ट पे है तो ये रेस्ट पे ही रहेगा। कब तक रहेगा सर रेस्ट पे? ये डब्बा रेस्ट पे तब तक रहेगा जब तक इसके ऊपर कोई बाहर से आके फोर्स ना लगा दे। ये बॉक्स यहां रख दिया गया, अभी यही रहेगा, कल आके देखोगे यही मिलेगा, परसों भी यही मिलेगा, एक साल बाद भी यही मिलेगा, दस साल बाद भी यहां मिलेगा, सौ साल बाद भी यही मिलेगा। ये डब्बा यहां से कहीं और जा ही नहीं सकता जब तक कि कोई इस पे आएगा, एक्सटर्नल फोर्स लगाएगा। तो बेटा ये वाली बात न्यूटन अंकल ने समझाई हम लोगों को और हमें समझ में आई। और अब ये डब्बा देखो, इस अंकल ने क्या किया, ये अंकल आए, इन्होंने फोर्स लगाया, फोर्स लगाने की वजह से इस बॉक्स को मिला मोशन। तो बेटा ये बॉक्स अब किसमें आ गया है, मोशन में आ गया। क्या अब ये रेस्ट में रहा क्या? अब ये रेस्ट में है क्या? नहीं सर, अब ये रेस्ट में नहीं है, अब ये मोशन में आ गया। तो किसी भी ऑब्जेक्ट के, किसी भी ऑब्जेक्ट के स्टेट को चेंज करने के लिए आपको एक चीज की रिक्वायरमेंट है, that is called the force. किसी भी ऑब्जेक्ट के स्टेट को चेंज करने के लिए आपको किसी चीज की रिक्वायरमेंट है, एंड वो जो चीज है वो होती है बेटा फोर्स। स्टेट अगर मैं बोलूं तो state it doesn't mean sir वो सॉलिड लिक्विड गैस वाला नहीं। हमारे फिजिक्स में स्टेट का मतलब है बेटा यहां पे रेस्ट से या फिर मोशन से। तो या तो ऑब्जेक्ट रेस्ट की स्टेट में होगा या फिर मोशन के स्टेट में होगा, ठीक है। तो हमने क्या बोला कि कोई ऑब्जेक्ट हमारे पास था, ये बॉक्स था जो कि रेस्ट पे था। अगर मैं देखूँगा कुछ समय के बाद ये अभी भी वही दिखेगा जब तक कि कोई इस पे आके एक्सटर्नल फोर्स ना लगा दे। तो यही बात न्यूटन अंकल ने हमें अपने फर्स्ट लॉ में समझाई। उन्होंने बोला every body, every body continues in its state of rest, state of rest or of uniform motion. कोई भी बॉडी, कोई भी बॉडी कंटिन्यू करती है उसके स्टेट को, वो स्टेट रेस्ट का हो सकता है या फिर वो स्टेट यूनिफॉर्म मोशन का हो सकता है। या तो ऑब्जेक्ट रेस्ट में होगा या फिर मोशन में होगा। तो कोई भी बॉडी कंटिन्यू करता है in its state of rest और of uniform motion unless and until, unless and until an external force is applied on it. जब तक कि इसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगा दिया जाए तो वो बॉडी अपने स्टेट को कंटिन्यू करती है। स्टेट मतलब रेस्ट या फिर मोशन से होगा। अगर बॉडी मोशन में है तो वो मोशन में ही रहेगी, अगर वो बॉडी रेस्ट पे है तो वो रेस्ट पे ही रहेगी, जब तक कि कोई फोर्स ना लगा दिया जाए। ठीक है, चलिए भाई, तो ये हमारे न्यूटन अंकल का पहला लॉ क्लियर हुआ। न्यूटन के फर्स्ट लॉ को एक नाम और दिया गया, न्यूटन के फर्स्ट लॉ को एक और नाम, क्योंकि ये सेम बातें एक और साइंटिस्ट थे, वो गैलीलियो नाम था उनका, नाम तो सुना ही होगा। एक और साइंटिस्ट थे, एक और न्यूटन के ही लेवल पे थे थोड़ा, गैलीलियो नाम था उनका। तो उन्होंने भी ये वाली बातें हमें बताई, उन्होंने भी सेम कुछ बातें ऐसी बोली। तो इस न्यूटन के फर्स्ट लॉ को एक और नाम दिया जाता है, लॉ ऑफ इनर्शिया। सेम बात गैलीलियो ने भी बोली, लेकिन उन्होंने एक चीज डिफाइन करी साथ में, इनर्शिया। ये इनर्शिया क्या होता है, तो आओ इसके बारे में भी चर्चा करते हैं, लेकिन उससे पहले, पहले इसको लिख लो, लिख लो। ये है न्यूटन अंकल का फर्स्ट लॉ, बस इतनी सी बात है जो न्यूटन अंकल के अंदर थे। सेम बातें गैलीलियो ने भी की थी, तो इसलिए इसका नाम गैलीलियोज लॉ ऑफ इनर्शिया भी पड़ा। ठीक है, तो सेम बातें गैलीलियो अंकल ने भी बोली, तो गैलीलियो अंकल के बेस नाम पे गैलीलियोज लॉ ऑफ इनर्शिया नाम पड़ी है इसका। लिख लो पहले ये, ये सारी बातें लिख लीजिए।
लिखा सभी ने? वेरी गुड। चलिए भाई, तो देख लीजिए भाई न्यूटन अंकल, ठीक है, पाए लागू अंकल। उसके बाद उनका फर्स्ट लॉ। तो फर्स्ट लॉ क्या बोलते हैं? Every body continues in its state of rest और of uniform motion in a straight line unless an external force is applied on it. बेटा फुटबॉल है, पड़ी हुई है सामने, वो वहीं रहेगी जब तक कि तुम जाके किक ना मार दो उसको, और एक बार तुमने इसको किक मार दिया तो ये बॉल मोशन में आ गई। देखो क्या ये बॉल पहले रेस्ट पे थी? क्या ये बॉल पहले रेस्ट पे थी? जी सर बिल्कुल। क्या ये बॉल अब मोशन में है? जी सर बिल्कुल, ये बॉल अब मोशन में है। और अब ये बॉल क्योंकि मोशन में है तो ये मोशन में ही रहेगी जब तक कि कोई इसको फोर्स लगा के रोक ना दे। कौन रोक रहा है? ये नेट। इसने क्या किया? बॉल को रोक लिया। अरे नेट का काम यही तो होता है, बॉल को रोकने का। तो ये वाली बात न्यूटन अंकल ने बोली थी, ठीक है। तो सेम बातें गैलीलियो अंकल को भी समझ आई, उन्होंने भी बोला कि भाई मैं भी एग्री करता हूं इस बात से, और ये बात मैंने भी बोली। सो गैलीलियो अंकल ने भी सेम बात बोली थी, इसलिए एक और नाम जो न्यूटन फर्स्ट लॉ को मिला वो था गैलीलियोज लॉ ऑफ इनर्शिया। तो यहां पे सेम बातें गैलीलियो अंकल ने कही थी और उसका नाम पड़ा Galileo's law of inertia. Basically, basically Newton का फर्स्ट लॉ हमें फोर्स के बारे में बताता है। देखो क्या बोला है यहां पे, एक बॉडी कंटिन्यू करता है in its state of rest और uniform motion unless and external force is applied. बेटा यहां से न्यूटन अंकल का फर्स्ट लॉ जो था वो हमें फोर्स की परिभाषा दे रहे थे। न्यूटन अंकल अपने फर्स्ट लॉ के माध्यम से हमें फोर्स की परिभाषा दे रहे थे और वो हमें बताने की कोशिश कर रहे थे कि फोर्स इज अ पुश और a pull. A force is a push और a pull which changes और tends to change the state of an object. क्या बोला बेटा? फर्स्ट लॉ ने डिफाइन किया फोर्स को और कहा फोर्स इज अ पुश और अ पुल विच चेंजेस, जो कि चेंज करता है किसी भी ऑब्जेक्ट के स्टेट को या फिर चेंज करने वाला हो। फोर्स इज अ पुश और अ पुल विच चेंजेस और tends to change the state of rest और ऑफ मोशन। अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है, अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है तो ये क्या करेंगे? फोर्स लगाएंगे। यहां से इसने भाई साहब ने पुश किया, यहां से भाई साहब ने पुल किया, तो ये बेटा मोशन में आ जाएगा। तो ये क्या आ जाएगा? मोशन में आ जाएगा। तो रेस्ट से मोशन में लाने के लिए आपको इस पे पुश या फिर पुल लगाना पड़ेगा, यानी कि फोर्स लगाना पड़ेगा। तो बार बार ये पुश और पुल नहीं बोलेंगे, अब डायरेक्टली बोलेंगे फोर्स। फोर्स कहने का मतलब सीधा सीधा सा हो जाएगा कि हाँ भाई ठीक है, फोर्स लग रहा है बॉडी के ऊपर, ज्यादा नहीं सोचेंगे इसमें फिर, ठीक है।
Got it? Tends to change मतलब कभी कभार भारी चीजें होती ना, तो पहले फोर्स लगाओगे तो एकदम से तो हिलेगा नहीं वो, तो जोर लगाना पड़ेगा, हिलाने की कोशिश करोगे उसमें बॉडी को। अरे बात भाई यार, दिवाली के टाइम पे सफाइयां करते हो तुम लोग, सामने बड़ी अलमारी होती है, खिसकाने में दिक्कत आती है ना, तो अकेले फोर्स लगाते हैं, नहीं खिसकती यार हम लोगों से वो, पर हाँ हम जोर लगाते हैं, हिलती है वो अलमारी उससे, तो हम चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं ना। <laughs> तो टेंड्स टू चेंज मतलब चेंज करने की कोशिश कर रहे हो तुम लोग, ठीक है। तो ऐसा कोई कंपलसरी थोड़ी है कि तुमने बॉडी के ऊपर फोर्स लगाया और बॉडी का स्टेट चेंज हो गया। कभी कभार बॉडी भारी होती है यार, नहीं चेंज कर पाते उसका स्टेट, पर चेंज करने की कोशिश तो करते हैं, ठीक है। ये बहुत दिखने में बड़ा आम है, लेकिन भावनाओं को समझो। आपने बॉडी के ऊपर फोर्स लगाया, बॉडी का स्टेट चेंज हो गया। मान लो कोई भारी ऑब्जेक्ट है, आपने फोर्स लगाया, उसका स्टेट चेंज नहीं हुआ, इसका मतलब क्या, आपका फोर्स वेस्ट हो गया ना फिर तो। तो क्या वो फोर्स नहीं होगा? नहीं, वो फोर्स कंसीडर किया जाएगा। इसीलिए मैंने बोला है टेंड्स टू चेंज, मतलब चेंज करने की कोशिश कर रहे हो आप लोग, ठीक है। टेंड्स टू चेंज मतलब चेंज करने की कोशिश करते हो, ठीक है। तो this is all about the first law of motion. बेटा ये न्यूटन अंकल ने फोर्स की परिभाषा दे दी हम लोगों को, समझाया कि ये पुश और पुल ही फोर्स होता है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, let's talk about the inertia. तो अब जैसा कि मैंने बोला था कि फर्स्ट लॉ को हम लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं बेटा, फर्स्ट laws of motion, या फिर मैं इसको ऐसे लिखता हूं, Newton's first law of motion, also known as Newton's first law of motion, also known as Galileo's law of inertia. बेटा स्टेटमेंट बिल्कुल सेम रहेगा, जो न्यूटन अंकल ने अपने स्टेटमेंट में बोला था वही बातें गैलीलियो अंकल भी अपने लॉ में बोल रहे थे। तो सेम बातें गैलीलियो अंकल ने भी कही थी, इसलिए इसको हम गैलीलियो लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं। पर पॉइंट ये आया कि गैलीलियो अंकल ने एक नया नाम यहां पे लाके रख दिया, वो था इनर्शिया का। गैलीलियो अंकल ने एक नया नाम लाके रख दिया इनर्शिया, जिसके बारे में पता ही नहीं। न्यूटन का देखो, न्यूटन्स नाम है फर्स्ट laws of motion, सब जानते हैं हम लोग। गैलीलियो अंकल का नाम, लेकिन ये इनर्शिया एक नया नाम आ गया। तो इनर्शिया क्या था? तो गैलीलियो अंकल से पूछा, भाई बताओ भाई इनर्शिया क्या होता है? तो उन्होंने समझाया हमें फिर कि देखो बेटा, होता यूं है कि हर एक बॉडी की कैरेक्टरिस्टिक है, हर एक बॉडी की एक प्रॉपर्टी है, जैसे तुम्हारी बॉडी की प्रॉपर्टी है, है ना। फिर उन्होंने समझाया कि देखो होता क्या है कि तुम लोग रात को सोने के लिए जाते हो, घर वाले बोलते हैं भाई ग्यारह बज गए सो जाओ, है ना, बारह बज गए सो जा, पर तुम क्या बोलते हो, नहीं नहीं मैम अभी और पढ़ाई करनी है मेरे को, मैं थोड़ा रुक के सोऊँगा, है ना, नींद नहीं आ रही अभी। ऐसा नहीं होता है वैसे, है ना, तुम, मुझे पता है तुम लोग नहीं पढ़ते रात को, पर यूजली क्या होता है, तुम सोते नहीं हो, नींद नहीं आती सर रात को, क्या करें, है ना, सोने की कोशिश करते नींद नहीं आती। तो ये तुम्हारी प्रॉपर्टी है कि तुम्हें नींद नहीं आ रही, तुम एक्सटेंड कर रहे हो, तुम जगे हुए हो, तुम फोन चला रहे हो, तुम फोन ही चलाते रहना चाहते हो, ठीक है। और ये फोन तुम तब तक चलाते हो जब तक कि तुम्हें डांट ना पड़ जाए, है ना। सुबह फिर वही सेम चीज प्रोसेस होती है। अब रात को लेट सोए तो सुबह लेट उठोगे, तो क्या होता है बेटा, तुम्हारा स्टेट क्या था, रेस्ट का, तुम सो रहे हो तो तुम उठना नहीं चाहते हो, तो तुम अपने स्टेट को चेंज नहीं करना चाहते, ये तुम्हारी प्रॉपर्टी है। वैसे हर एक बॉडी की एक प्रॉपर्टी होती है जिसकी वजह से वो अपने स्टेट को चेंज करना नहीं चाहता। तो तुम्हारे साथ भी तो ऐसा होता है, सुबह सर सो रहे सो रहे रेस्ट पे है, है ना, हम उठना नहीं चाहते, तो तुम लोग अपने स्टेट ऑफ रेस्ट को कंटिन्यू करते हो अनलेस एंड अनटिल एक एक्सटर्नल फोर्स, जो कि क्या होता है, चप्पल, हाँ जब जब मैं चप्पल पड़ती तो उठ जाते हो ना फिर तुम लोग, तो एक एक्सटर्नल फोर्स जब तुम पे लगता है तो तुम अपने स्टेट को चेंज करते हो। तो बेटा न्यू ये गैलीलियो अंकल से हमने पूछा इनर्शिया क्या है, तो इन्होंने बोला it is actually the property of a body, it is actually the property of a body जिसकी वजह से, जिसकी वजह से by virtue of which, by virtue of which it opposes, by virtue of which it opposes any change, any change in its state of rest or motion. बेटा किसी भी बॉडी की प्रॉपर्टी जिसकी वजह से, किसी भी बॉडी की प्रॉपर्टी जिसकी वजह से वो अपने स्टेट के चेंज को, वो अपने स्टेट के चेंज को अपोज करे, वो कहलाती है इनर्शिया। अब हर एक का इनर्शिया बड़े आम भाषा में, एकदम कॉमन लैंग्वेज में बोलूं तो इनर्शिया आलस है। क्यों आलस क्यों सर? अरे आलस ही तो होता है। अरे सर अभी ना देखो इंस्टाग्राम चला रहे, अभी पढ़ाई का मन नहीं हो रहा, थोड़ा पांच मिनट बाद पढ़ लेते हैं, है ना। वो पांच मिनट करते करते आधा घंटा हो जाता है, फिर वो पांच मिनट करते करते एक घंटा हो जाता है। तो वो क्या है, इनर्शिया है। तुम्हारा इनर्शिया क्या बोलता है तुमसे, भाई इंस्टाग्राम है, अरे ये वाली रील देख लेते हैं और है ना, ये ऐसा कर लेते वैसा कर लेते, उसका मैसेज भी आ जाता है फिर बीच बीच, तो फिर तुम्हें रिप्लाई भी करना होता है। तो ये तुम्हारा इनर्शिया है जो क्या बोलता है, अरे भाई अभी फोन चला लेते हैं बाद में पढ़ लेंगे। तो तुम्हारे स्टेट ऑफ रेस्ट को वो चेंज होने से अपोज कर रहा था, तुम्हारे स्टेट ऑफ रेस्ट को चेंज होने से अपोज कर रहा है कौन, तुम्हारा आलस, इनर्शिया, ठीक है। पर ये तुम्हारे साथ मैं नहीं बोलूंगा कि तुम पढ़ाई के साथ ऐसा नहीं होता होगा ना, ऐसा थोड़ी होता है कि पढ़ाई करते करते अरे यार थोड़ी देर और पढ़ लेता हूँ चलो कोई बात नहीं है ना, ऐसा नहीं होता ना, पढ़ाई करते करते यार थक गया बाद में पढ़ेंगे फिर से। एनीवेज, तो this is all about this inertia. Inertia एक सॉर्ट ऑफ आलस है जो कि क्या कहता है कि भाई जो काम कर रहे हो वही करते रहो, चेंज करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये बात गैलीलियो अंकल ने समझाई। तो इनर्शिया ये होता है किसी भी ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी जिसकी वजह से उसके स्टेट के जो स्टेट होता है फॉर the rest और मोशन, उसके चेंज का अपोज किया जाए।
अपने डे टू डे लाइफ में आपने इनर्शिया के बहुत एग्जांपल देखे होंगे जो आपने कभी समझे नहीं हो, सोचे नहीं होगा कि यार ये इनर्शिया की वजह से होता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि एक चलती हुई बस में, है ना, इसे इस पे हमने एक वीडियो भी बनाया था मैंने और सत्यम सर ने, चलती हुई बस में बढ़िया हम खड़े हैं खड़े हैं खड़े हैं, सडनली ब्रेक लगता है और हम आगे आगे जाके गिर जाते हैं। होता है, होता है ना, होता है ना। फिर क्या होता है, जिसके ऊपर तुम गिरते हो वो सुना देता तुम्हें, है दिखता नहीं है क्या तुम्हें, है बदतमीज हो रहे तुम लोग, जानबूझ के ऐसा करते हो, ये करते हो, वो करते हो। तो भाई वो तुम्हारी गलती थोड़ी थी, तुम्हारी गलती थोड़ी थी, वो तो बस वाले ने ब्रेक लगाया जिसकी वजह से तुम्हारा स्टेट चेंज होने लगा, लेकिन तुम्हारे इनर्शिया ने बोला ना ऐसा नहीं होने दूंगा मैं, जिसकी वजह से तुम आगे जाके गिरते हो। फिर सेम कहानी होती है, चलो कोई बात नहीं, माफ किया बस वाले को एक बार, फिर से हम खड़े हैं खड़े खड़े, सडनली बस चल गई, जैसे सडनली बस चलती है एक जर्क लगता है पीछे की तरफ, <laughs> लगता है ना, वो भी क्यों, इनर्शिया की वजह से। फिर ठीक है सर, फिर से माफ किया बस वाले को, चलो कोई बात नहीं, अनाड़ी है, खड़े खड़े खड़े, पता नहीं सडनली उसने शार्प टर्न ले लिया, जैसे ही वो शार्प टर्न लेता क्या होता है, इधर इधर ऐसे ऐसे गिरते हो ना शार्प टर्न लेते टाइम पे, हाँ तो वो भी क्या है, इनर्शिया की वजह से। तो ये सारी चीजें जो हो रही है ना वो इनर्शिया की वजह से है बेटा, सारी चीजें जो होती है वो इनर्शिया की वजह से होती है। तो एक काम करो, पहले इसको नोट कर लो, करना चाहते हो तो, उसके बाद मैं तुम्हें इनर्शिया का थोड़ा सा और ज्ञान दूंगा। यहां से आप ये सारी बातें नोट करना, क्योंकि यहां तक तो उम्मीद करता हूं सबने नोट कर ही लिया था। ये सारी बातें नोट हो गई थी ना मेरे बच्चे, यहां तक तो कोई समस्या नहीं थी ना किसी को किसी प्रकार की? बहुत बढ़िया। फिर यहां आ जाइए, ये सारी बातें लिख लीजिए, ये सब कुछ लॉज वगैरह डिफाइन कर लीजिए, हो गया पक्का। फिर इधर आइए, ये डेफिनेशन है फोर्स की, इसको भी नोट कीजिए, ये भी हो गया। फिर हम आगे आए इनर्शिया के बारे में समझे, तो इनर्शिया की परिभाषा यहां पे दे दी है। फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन को गैलीलियोज लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहा जाता है, तो इसको भी नोट कीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। किया नोट सभी ने? पक्का? वेरी गुड। चलिए बेटा, तो ये जो इनर्शिया है इसके बेसिकली तीन टाइप होते हैं। सबसे पहले होता है बेटा inertia of rest, inertia of motion and inertia of direction. उस पॉइंट पे भी मैं आता हूं, है ना, वो जो बीच में पॉइंट किया उस पर भी आ जाता हूं मैं। तो बेटा जैसा मैंने आपसे बोला था इनर्शिया ऑफ रेस्ट, आप बस में खड़े हो, है ना, बढ़िया एकदम बस में खड़े, बस में खड़े, है ना, जा रहे हैं, सडनली बस चल जाती है। जैसे सडनली बस चलेगी आपको एक जर्क लगता है पीछे की तरफ, it is all because of the inertia of rest. आप बस में खड़े हो, खड़े हो, खड़े हो, खड़े हो, जैसे बस वाले ने ब्रेक लगे हम आगे की तरफ जाके गिरते हैं, it is because of the inertia of motion. फिर बस में खड़े हैं, खड़े खड़े हैं, सडनली बस टर्न ले लेती है, हम बाहर की तरफ जाते हैं, वो इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन की वजह से होता है। तो बेसिकली इनर्शिया के तीन टाइप्स, इसके बारे में भी अभी मैं डिस्कस करता हूं, लेकिन उससे पहले बहुत इंपॉर्टेंट बात कि इनर्शिया को कैसे डिफाइन करें, मतलब किस बेसिस पे हम इसका एनालिसिस कर सकते हैं। तो बेटा mass is actually the measure of inertia. किसी बॉडी का जितना ज्यादा मास होगा उसका इनर्शिया उतना ज्यादा होगा, है ना। ये इसका थोड़ा सा भावनाएं समझा देता हूं मैं तुम लोगों को, <clears throat> ध्यान से देखना। Mass is a measure of इनर्शिया। मास ज्यादा होगा तो इनर्शिया भी ज्यादा होगा, ठीक है। अगर किसी ऑब्जेक्ट का मास ज्यादा है तो उसका इनर्शिया भी ज्यादा होगा। जिसका जितना ज्यादा इनर्शिया उसका स्टेट चेंज करने के लिए उतना ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। जिसका जितना ज्यादा इनर्शिया होता है उसका स्टेट चेंज करने के लिए उतना ज्यादा फोर्स लगाना। More inertia will, uh, more inertia मतलब क्या होता है इसका? Means more inertia means more force is required, more force is required to change its state, to change its state. उसका स्टेट चेंज करने के लिए उतना ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। जितना ज्यादा इनर्शिया होगा उतना ज्यादा फोर्स आपको लगाना पड़ेगा उसके स्टेट को चेंज करने के लिए। तो जिसका जितना ज्यादा मास उसका उतना ज्यादा इनर्शिया, जिसका जितना ज्यादा इनर्शिया उसको रोकने के लिए या फिर उसको मोशन प्रोवाइड कराने के लिए उतना ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। बड़े सिंपल सी कहानी है। मैं तुमसे बोलूं कि भाई तुम्हारे सामने एक तरफ तो बस आ रही है, ठीक है, और एक तरफ ये साइकिल आ रही है। अब बताओ भाई किसको रोकोगे? हाँ, किसको रोकना पसंद करोगे तुम लोग? तो तुम्हारे पास ऑप्शन दिया जाता है कि भाई एक बस तुम्हारी तरफ आ रही है और एक साइकिल तुम्हारी तरफ आ रही है, दोनों सेम स्पीड से आ रही है, है ना, सेम स्पीड से आ रही है दोनों। तुम किसको रोकना पसंद करोगे, बस को या फिर साइकिल को, है ना? अभी तुम्हारे अंदर का सनी देओल जाग जाएगा, बोलोगे ढाई किलो का हाथ है हमारा तो हम तो बस को रोक लेंगे। तो भाई ऑब्वियस सी बात है, तुम्हारी जगह मैं होता तो मैं साइकिल वाले को रोकता। वैसे तो और अच्छा ऑप्शन है कि हम दोनों को ना रोके, है ना, लेकिन ठीक है, क्या करें, मजबूरी है साहब हमारी, हमें किसी एक को तो रोकना ही पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, साइकिल वाले के सामने जाके खड़े हो जाते हैं, उसको बोलेंगे भाई हम तेरे को रोकेंगे। बस के सामने जाने की जरूरत भी मत करना, है ना, कोशिश भी मत करना, पता चले ना भाई ये वाला हम नहीं करेंगे काम बिल्कुल भी, हम ये वाला प्रेफरेंस देते हैं। साइकिल को रोकना हमारे लिए ज्यादा आसान है as compare to the bus, although दोनों सेम स्पीड से चल रही थी, फिर भी हम साइकिल वाले को रोकना प्रेफर करते हैं। क्यों? क्योंकि साइकिल का mass as compare to the bus कम है, तो बस का मास ज्यादा होता है साइकिल के मास से, तो बस का इनर्शिया ज्यादा होगा साइकिल से, और बस को रोकने के लिए ज्यादा फोर्स की जरूरत भी पड़ेगी।
Force required to stop the bus will be more than force required to stop the cycle. इसीलिए ऑब्वियसली बात है सर, हम साइकिल को रोकना ही पसंद करेंगे, हम बस से सामने नहीं जाएंगे, ठीक है। अच्छा, इसका बड़ा सिंपल सा एक, एक और एग्जांपल ले सकते हैं। तुमने देखा होगा कुंभकर्ण जब सोता था तो उसको जगाने के लिए बहुत मेहनत लगती थी, है ना। वो बहुत सारे ढोल नगाड़े कर लेके जाते थे। तो तुमने देखा कुंभकर्ण कितना बड़ा था, है ना, तो उसका मास ज्यादा था, है ना। तो कुंभकर्ण इतना बड़ा था, <laughs> इतना बड़ा था कि उसका मास बहुत ज्यादा था। उसका मास ज्यादा था तो उसकी नींद तोड़ने के लिए, उसका स्टेट चेंज करने के लिए बहुत सारे लोग जाते थे, है ना, जगाने के लिए उसको, ढोल बजा रहे, ये कर रहे, वो कर रहे। तो ये वही वाली कहानी हो जाती है, ठीक है। तो जिसका जितना ज्यादा मास उसका इनर्शिया उतना ज्यादा, और उसका स्टेट चेंज करने के लिए आपको उतना ही ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। जितना ज्यादा इनर्शिया होगा उतना फोर्स रिक्वायर्ड है टू चेंज इट्स स्टेट, है ना। तो बड़ा इंपॉर्टेंट और मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं बोल सकता हूं, एक की पॉइंट है ये हमारे लिए। So mass is a measure of its inertia, जिसका जितना ज्यादा मास उसका उतना ज्यादा इनर्शिया, जिसका जितना कम मास उसका उतना कम इनर्शिया। चलिए भाई, ये वाली बातें नोट कर लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है बेटा, इसको नोट कर लीजिए सभी लोग। कर लिया नोट सभी ने पक्का? देख लीजिए, ये सारी बातें ये लिखी है। अब तुम्हारे सामने दो बॉल है, एक थर्टी केजी की और एक थ्री हंड्रेड केजी की, तुम किसको मूव कराना ज्यादा प्रेफर करोगे? ऑब्वियसली बात है सर, मैं थ्री हंड्रेड केजी वाले को प्रेफर करूंगा क्योंकि बहुत पावर है मेरे अंदर। ऐसे तो, ऐसे तो नहीं है ना किसी के साथ? नहीं, बिल्कुल नहीं सर, मैं इसको तो छूऊंगा भी नहीं। हाँ, ये मेरे लिए ईजी है मोशन कराने के लिए। सो भाई सीधी सी बात है, जिसका जितना ज्यादा मास उसका उतना ज्यादा इनर्शिया, और जिसका जितना ज्यादा इनर्शिया उस पर उतना ज्यादा फोर्स लगाना भी पड़ेगा, ठीक है। अरे ऐसे देख लो, तुम्हारी लड़ाई होती है तो किससे लड़ोगे जाके? अगर तुम्हारी लड़ाई हो गई तो तुम किससे लड़ोगे? दो है तुम्हारे सामने, है ना, दो लोग हैं तुम्हारे सामने, भैया तुम्हारे दोनों ही दुश्मन है, है ना, और तुम्हें कोई मौका दे कि किसको मारना है तो किसको मारोगे जाके, इसको या फिर इसको? मैं सर इसको मारूंगा, मैं नहीं मारूंगा इसको, तुम्हारी जगह मैं होता तो मैं इसको पकड़ के मारता बढ़िया तरीके से, है ना, क्योंकि मुझे अच्छा मौका मिल रहा है इसको मारने। पतला सा तो है सर, क्यों? क्योंकि इसका मास ज्यादा है, इसका इनर्शिया ज्यादा है, तो इसको मारने के लिए भी ज्यादा फोर्स लगेगा ना। पता चले इसको मैं धक्का मार रहा हूं, गिर ही नहीं रहा है वो तो <laughs> इसका मास ज्यादा है क्योंकि, तो इसको गिराने के लिए, इसका स्टेट चेंज करने के लिए ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा मुझे। तो मेरी अगर लड़ाई हो गई ना तो भाई ऐसे बंदों से मैं दूर रहूंगा, मैं इसको मारना ज्यादा प्रेफर करूंगा, इसको तो क्या पकड़ के उठा देंगे, ऐसे मारेंगे ना। तो भाई वही सीधी सी बात है, समझते हो अब तुम लोग, है ना, इससे ज्यादा क्या ही समझो अब तुम लोगों को इसमें। हो गया, बहुत बढ़िया। चलिए भाई, अब टाइप्स ऑफ इनर्शिया को बारी बारी से पढ़ते हैं। इनर्शिया ऑफ रेस्ट, बेटा बड़ा सिंपल सा एक एग्जांपल मैं यहां पे कंसीडर कर दूं। तुम किसी ट्रेन में एकदम मुस्कुराते हुए नानी के घर जा रहे थे, लेकिन क्या हुआ, तुम्हें सीट मिली नहीं, तो तुम खड़े हो गए यहीं आके कि ठीक है यार यहीं खड़े हो जाते हैं। सडनली ट्रेन चलना शुरू हो जाती है। जैसे ट्रेन ने चलना शुरू किया, क्या तुम कुछ ऑब्जर्व करते हो क्या? सर जैसे ट्रेन चलना शुरू हुई मुझे एक जर्क लगा पीछे की तरफ।
जैसे ट्रेन चलना शुरू हुई मुझे एक जर्क लगता है पीछे की तरफ। तो inertia of rest, it is the inability of a body to change its state of rest by itself. ये किसी भी बॉडी की एक ऐसी इनएबिलिटी है जिससे कि वो अपने स्टेट ऑफ रेस्ट को खुद से चेंज नहीं कर सकता है। ये कुछ कॉम्प्लिकेटेड सा नहीं हो गया, सिंपल भाषा में लिख देता हूं। सिंपल भाषा में अगर हम देखें, so it is the property of a body, it is the property of a body by virtue of which, by virtue of which it opposes, it opposes any change in its state of rest. भाई साहब कोई भी बॉडी अपने स्टेट ऑफ रेस्ट को खुद से नहीं बदलेगा, यही कहना चाहते हैं inertia of rest. Inertia of rest कहता है कि भाई साहब कोई भी बॉडी या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट अपने स्टेट ऑफ रेस्ट को खुद से चेंज नहीं होने देगा। अगर आपको किसी ऑब्जेक्ट का स्टेट ऑफ रेस्ट चेंज करना है तो उस पर फोर्स लगाना पड़ेगा। तो ये इस भाई साहब के साथ भी हो रहा था। ये ट्रेन में खड़े थे, ट्रेन तो सडनली चल गई, लेकिन इनका इनर्शिया ऑफ रेस्ट इनको बोला था कि तुम रुक जाओ, जिसकी वजह से एक जर्क लगा पीछे की तरफ। क्यों लगा पीछे की तरफ जर्क, इसकी डिटेलिंग अभी मैं देता हूं, लेकिन उससे पहले इसको पहले नोट कर लो, है ना। पहले इसको नोट करो, उसके बाद मैं बताता हूं क्यों पीछे की तरफ जर्क लगता है इसमें। किया नोट? चलो अब ये मैं समझाता हूं कि जर्क क्यों लगा पीछे की तरफ। तो बड़ा सिंपल सा फंडा होता है बेटा इसका भी। जर्क क्यों लग रहा है पीछे की तरफ, उसका बड़ा सिंपल सा फंडा होता है कि बढ़िया आप किसी बस में बैठे हो, बैठे तो नहीं हो, खड़े रहना बस में तभी मजा आएगा, है ना। सो सपोज दिखना चाहिए कि तुम्हें जर्क क्यों लगा, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया। <clears throat> अब क्या हो गया भाई कि तुम खड़े हो यहाँ पे बस के अंदर, ठीक है, ठीक है भाई। बस अभी इनर्शिया ऑफ रेस्ट को समझाता हूं। बस थी रेस्ट पे, बस थी रेस्ट पे, तुम भी रेस्ट पे थे बेटा। जब तुम रेस्ट में थे तो तुम्हारी कंप्लीट बॉडी रेस्ट में थी। तुम्हारे बॉडी के करते थे दो टुकड़े, थोड़ी देर के लिए समझ जाना बात को। तो this is your upper half and this will be your lower half. तुम्हारे जो लोअर हाफ है वो बस के साथ कांटेक्ट में है, इन कांटेक्ट विद बस। तुम्हारा जो लोअर हाफ है वो बस के साथ कांटेक्ट में है। जरा ध्यान देना बेटा, है ना। अभी बस क्या है, रेस्ट पे है, ठीक है, तुम भी रेस्ट पे हो। Suddenly, suddenly bus starts moving, suddenly bus starts moving, एकदम से बस जो है चलना शुरू हो गई। अब क्या हुआ भाई, जैसे बस चलना शुरू हुई, तुम्हारी लोअर बॉडी जो कि बस के साथ कांटेक्ट में थी, तुम्हारी लोअर बॉडी जो कि बस के साथ कांटेक्ट में थी वो भी चलना शुरू हुई। तुम्हारी जो लोअर बॉडी थी वो जो बस के साथ कांटेक्ट में थी वो भी चलना शुरू हो गई, क्योंकि वो कांटेक्ट में थी, है ना, तो साथ में तो चलेगी। तुम्हारी अपर बॉडी का इनर्शिया क्या कहता तुमसे? अपर बॉडी का इनर्शिया क्या बोलता था? बोलता था भाई सुन, हम रहेंगे रेस्ट पे, ठीक है। क्या हुआ, लोअर बॉडी बस के साथ कांटेक्ट में थी, जैसे बस चलना शुरू हुई तुम्हारी लोअर बॉडी आगे बढ़ने लगी बस के साथ में, लेकिन तुम्हारी अपर बॉडी का इनर्शिया क्या बोलता भाई सुन, अपन है सख्त लौंडे, अपन रहेंगे रेस्ट पे, लोअर बॉडी को जाने दे बस के साथ में, हम अपनी एक ही जगह पर रहेंगे। अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि तुम्हारी बॉडी के दो टुकड़े हो जाए, है ना, आधा <laughs> पार्ट आगे जा रहा है आधा बॉडी है, नहीं होता ना, बॉडी कनेक्टेड है आपस में, यस। तो भाई तुम्हारी बॉडी के अपर हाफ में, तुम्हारे अपर हाफ के इनर्शिया ने बोला कि भाई देख अपन थे रेस्ट पे, अपन रेस्ट पे ही रहेंगे। इनर्शिया तो यही बोलता ना कि अगर रेस्ट पे हो तो रेस्ट पे रहो, चेंज करने की जरूरत नहीं। तो इनर्शिया ने बोला भाई सुन, अपन है रेस्ट पे, अपन रहेंगे रेस्ट पे, और तुम्हारा लोअर हाफ आगे जा रहा है। अब खुद ही सोचो, किसी के पैर पकड़ के खींच दोगे, किसी के पैर पकड़ के ऐसे खींचोगे तो कहां गिरेगा। वैसे इस भाई साहब के भी पैर आगे आगे, अपर हाफ इनर्शिया की वजह से वहीं रुकने की कोशिश कर रहा था, जिसकी वजह से तुम्हें क्या होता है, एक जर्क लगता है in the backward direction, jerk in backward direction, जिसकी वजह से तुम्हें क्या होता है, एक जर्क, एक पुश होता है ना, पुल ऐसा खड़े बढ़िया, हाँ, हाँ, हाँ। बस के साथ हमारी लोअर बॉडी बस के साथ कांटेक्ट में थी, बस आगे जाने लगी, हमारे पैर बस के साथ आगे जा रहे, लेकिन मैं खड़ा हूं, खड़ा हूं, खड़ा हूं। अपर बॉडी क्या बोलती है, भैया अपन देख रेस्ट पे थे, रेस्ट पे रहेंगे। मैंने ठीक है, हाँ। <laughs> तो ये बेचारे के साथ ही हुआ। समझ के बात को क्लियर रहेगी बातें, नोट कर लो।
तो भाई ऐसी चीजों पे अगर कोई तुमसे बोले कि दिखाई नहीं देता क्या है, परेशान कर रहे हो, छेड़ रहे हो, तो इनर्शिया समझा देने पर बोलना गवार लोग हो, तुम्हें कुछ पता है नहीं, है ना, फालतू में चिल्लाते रहते हो, इनर्शिया की वजह से हुआ है, हमने कोई जबरदस्ती किसी को धक्का नहीं मारा यहाँ पे, ठीक है। चलिए भाई बहुत बढ़िया। हाँ मुझे पता है इतना समझाने का कोई मौका देगा नहीं, पर ठीक है कोशिश कर लेना थोड़ी सी। <laughs> बोले सर इतना समझाते समझाते तो दो तीन थप्पड़ पड़ ही जाते तब भी, क्या ही करें हम, है ना, हम बेचारे, कोई बात नहीं, ध्यान रखो थोड़ा सा ऐसी चीजों का। <clears throat> एनीवेज चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अगला केस आता है ऐसे ही इनर्शिया ऑफ मोशन का। ऐसे ही अगला केस आता है बेटा इनर्शिया ऑफ मोशन का। यहीं डिफाइन कर दूं, इनर्शिया ऑफ मोशन क्या बोलता है? Property of a body by virtue of which, property of a body by virtue of which, by virtue of which it opposes any change in its state of motion. भाई इनर्शिया ऑफ मोशन क्या बोलता है कि भाई तुम मोशन में हो ना तो मोशन में रहना, रुकने की जरूरत नहीं है, है ना। इनर्शिया ऑफ मोशन क्या कहता है कि भाई तुम मोशन में हो ना, मोशन में रहना, रुकने की जरूरत नहीं है ज्यादा, स्टाइल मत मारो इधर। चलिए भाई तो इसको भी डिफाइन कर देते हैं। तो फिर से हम एक बस लेते हैं, इस बार से कलर बदल लो बस का थोड़ा सा, दूसरी बस बना लेता हूँ, सेम बस में बैठे बैठे परेशान हो गए, है ना। चलो इसको यहाँ रखते हैं। तो भाई वही बस फिर से, पहिए भी बना दो, बिना पहियों के बस थोड़ी चलेगी। अरे कहाँ चला गया, ठीक है वही बस में तुम लोग खड़े हो स्टाइल मार के, ठीक है बढ़िया। बस मोशन में थी, बस क्या थी मोशन में, बिल्कुल। सडनली बस के ड्राइवर ने क्या किया, ब्रेक्स लगा दिए। Suddenly Bus stops. जैसे ही बस के ड्राइवर ने ब्रेक लगाया तो फिर से तुम्हारी बॉडी की लोअर हाफ और अपर हाफ की बात करते हैं। अपर हाफ या अपर हाफ या अपर बॉडी जो भी लिखना है, और here we have the lower half. जैसे ही बस सडनली रुक जाती है, क्योंकि तुम्हारा लोअर हाफ बस के साथ कांटेक्ट में था, पीछे क्या लिखा था, हम्म, जैसे ही बस सडनली रुकती है तुम्हारा लोअर हाफ जो बस के साथ कांटेक्ट में था वो रुक गया। इनर्शिया ने क्या बोला, इनर्शिया ने क्या बोला तुमसे, भाई सुन, अपन है मोशन में, है ना। इस बार इनर्शिया ने कुछ और बोला। इनर्शिया बोलता भाई सुन, हम मोशन में ही रहेंगे, हम मोशन में ही रहेंगे। हमने बोला ठीक है भाई, कोई बात नहीं। अब इनर्शिया बोलता है कि मोशन में रहेंगे तो मोशन में रह लेते हैं। तो ड्यू टू द इनर्शिया हम मोशन में रहे। हमारा लोअर हाफ रुक चुका है, हमारे पैर रुक चुके हैं, लेकिन अपर हाफ आगे जाने की कोशिश कर रहा है। हमारा लोअर हाफ रुक चुका है लेकिन अपर हाफ आगे जाने की कोशिश कर रहा है, जिसकी वजह से क्या होता है, एक जर्क लगता है आगे की तरफ। होता है ना, किसी को ऐसे पकड़ के खींच दो तो आगे की तरफ आता है ना वो। हाँ, तो ऐसे ही हुआ, इसके पैर रुक गए लेकिन ऊपर से ये आगे की तरफ आ रहा है, पैर रुक चुके हैं लेकिन अपर हाफ आगे आ रहा है, तो इसकी वजह से क्या होता है, इसको एक जर्क लगता है इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन। इसको एक जर्क फील होता है in the forward direction, jerk लगता है इसको एक फॉरवर्ड डायरेक्शन है। ठीक है मेरे बच्चे, तो इनर्शिया की कहानी समझ आती है ना, इनर्शिया ऑफ रेस्ट समझ आता है ना, इनर्शिया ऑफ मोशन समझ आता है ना, क्यों बस में तुम्हें एक जर्क लगता है आगे की तरफ या पीछे की तरफ जब बस चलती है या रुकती है, तो ये समझ आता है पक्का? छाप लो इसको भी जल्दी से। समझ गए बात इनर्शिया ऑफ मोशन की क्या थी कहानी, बड़े सिंपल सी कहानी। इसके बाद एक और बचता है, वो है इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन बेटा। अब इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन तो भाई मैंने बोल ही दिया, जब भी तुम फास्ट मूविंग ऑब्जेक्ट को एकदम बिल्कुल एकदम कट मार रहे हो, है ना, तो उस टाइम पे तुमने एक फोर्स एक्सपीरियंस किया होगा जो कि बाहर की तरफ रखते हैं। ये इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन की वजह से। It is all because of the inertia of direction. तो ये क्या बोलते हैं, इट इज द इनेबिलिटी। भाई इनेबिलिटी वाली परिभाषा समझ नहीं आती। It is the property of a body, it is the property of a body by virtue of which, by virtue of which It opposes any change, it opposes any change in its direction, in its direction. भाई साहब किसी भी बॉडी की प्रॉपर्टी जो उससे ये कह दे कि भैया तुम अपनी डायरेक्शन नहीं बदलोगे, वो इनर्शिया होता है। तुम्हारे अगर टेंडेंसी की बात करूँ, जब आप एक बस में होते हो तो बढ़िया बस में खड़े हो, बस चल रही चल रही चल रही, बस सीधी जा रही है, समझना, बस सीधी जा रही है, तो तुम्हारी टेंडेंसी भी क्या है कि हम भी सीधे ही जाएँगे, हम खड़े बढ़िया, सडनली बस वाले ने टर्न ले लिया, शार्प टर्न ले लिया, तो क्या होता है भाई, अब हमारे, क्योंकि वही बात आ गई लोअर बॉडी, लोअर बॉडी बस के साथ कांटेक्ट में, लोअर बॉडी अगर बस के साथ कांटेक्ट में और बस इधर मुड़ती है तो हमारी लोअर बॉडी भी इधर जाएगी, है ना। अब किसी आदमी के पैर पकड़ के ऐसे खींच दो तो उधर की तरफ गिरेगा जाके, तो बस इधर मुड़ी, मेरे लोअर बॉडी भी इधर मुड़ी, तो मेरा ऐसे एक जर्क लगता है बाहर की तरफ। इन लोगों के साथ भी यही हुआ बेटा, ये लोग बैठे हुए हैं रोलर कोस्टर में, इनकी लोअर बॉडी रोलर कोस्टर के साथ कांटेक्ट में है, जैसे रोलर कोस्टर ने टर्न लिया इनकी लोअर बॉडी इसके साथ घूम गई, जैसे इस रोलर कोस्टर ने टर्न लिया इनकी लोअर बॉडी भी रोलर कोस्टर के साथ टर्न कर गई, लेकिन इनकी अपर बॉडी जो थी, इनका इनर्शिया क्या बोल रहा था, इनका इनर्शिया बोलता था कि भाई साहब सुनो, तुम लोग पहले सीधे आ रहे थे, है ना, तो अभी भी तुम सीधे ही चलो। तो देखो हर एक बॉडी, हर एक आदमी का जो अपर पार्ट था वो सीधा जाना चाहता था, जिसकी वजह से क्या हुआ, इनको एक जर्क फील हुआ इन द आउटवर्ड डायरेक्शन। देखो ना, पहले ही सीधे आ रहे थे, इधर से सीधे आ रहे थे, तो इनकी बॉडी सीधी चलने के लिए बोलती है इनको, लेकिन रोलर कोस्टर ने टर्न ले लिया, इनकी लोअर बॉडी रोलर कोस्टर के साथ कांटेक्ट में थी, वो भी मुड़ गई, लेकिन इनकी अपर हाफ बॉडी जो थी उनका इनर्शिया क्या बोलता था कि भाई तुम सीधे चल रहे हो, सीधे ही चलो। तो देखो इनका अपर हाफ कहता है सीधे चलो सीधे चलो, जिसकी वजह से इनको एक बाहर की तरफ जर्क लगता है। तो this is all about the inertia बेटा, है ना। तो ये कहानी है इनर्शिया की, उम्मीद करता हूं समझ आया होगा। तो यहाँ पे inertia, first law of motion, जिसमें हमने फोर्स को समझा, ये सारी चीजें आपको अच्छे से समझ आई होगी। इसमें कुछ नोट करने वाली बात है तो आप नोट कर लीजिए। वैसे ये थ्योरेटिकल पार्ट है, आपको जो क्वेश्चंस आते हैं न्यूमेरिकल वाले वो यहां से कुछ नहीं आएगा। अगर यहां से कोई सवाल आता है तो थ्योरेटिकल पार्ट पे ही सवाल आएगा। किया नोट सभी ने? वेरी गुड, चलिए भाई बहुत बढ़िया। चलिए भाई, तो यहां पे करते हैं आज के इस लेक्चर का समापन। उम्मीद करता हूं जो बातें मैंने आपको समझाई है, जो बातें मैंने आपको पढ़ाई है, वो आपको अच्छे से समझ आई होगी, कोई समस्या नहीं हुई होगी, कोई परेशानी नहीं हुई होगी, क्योंकि आज पहला लेक्चर था, इंट्रोडक्शन था, फोर्स के बारे में मैंने आपको बताया, फर्स्ट लॉ के बारे में मैंने आपको बताया, इनर्शिया के बारे में मैंने आपको बताया, और गैलीलियोज लॉ जो कि फर्स्ट लॉ ही था उसके बारे में बताया। अगले लेक्चर में, अगले लेक्चर में हम जो बात करेंगे वो होगा सेकंड लॉ के बारे में, थर्ड लॉ के बारे में। सेकंड लॉ से हमारे पास न्यूमेरिकल टाइप के सवाल आते हैं, तो किस प्रकार के न्यूमेरिकल्स हमसे पूछे जा सकते हैं वो मैं आपको अगले लेक्चर में बताऊँगा। साथ ही साथ थर्ड लॉ में जो कैरेक्टरिस्टिक्स है फोर्स के उसके बारे में समझाऊँगा, ठीक है।
चलिए भाई, उम्मीद करता हूं ये सारी बातें आपको समझ आ रही होगी। बाकी अगर आपको वीडियो दोबारा देखना है, डीपीपीस चाहिए, तो आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrain.com पे आ सकते हैं और वहां पे आने के बाद आपको यहाँ IIT JEE वाले डिपार्टमेंट में जाना है। यहां जाएंगे तो इधर आपको मेरे लेक्चर, जो आज का लेक्चर था वो यहाँ पे मिल जाएगा। बस आपको ये वॉच नाउ पे क्लिक करना है। जैसे वॉच नाउ पे क्लिक करोगे एक पेज खुलेगा। इधर की तरफ जहां पे वॉच ऑल वीडियोस लिखा है बेटा, यहां पे मेरे सारे अभी तक जितने भी लेक्चर्स हुए सारे लेक्चर्स, डीपीपीज एंड उनके सॉल्यूशन, सब कुछ यहां पे आपको अवेलेबल हो जाएगा मेरे बच्चे। तो ये सारी की सारी चीजें यहां पे ऑलरेडी अरेंज करके हमने रख दी है, सो that आपको कोई भी वीडियो इधर उधर जाके ढूंढनी ना पड़े। आप अपना टाइम बचाइए, सीधा वेबसाइट पे आइए, यहां से आप अपने लेक्चर्स को कंटिन्यू कर सकते हैं। और ऐसा नहीं बेटा कि वेबसाइट पे आओगे तो यहां आने के लिए कोई सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा, ये ऑलरेडी फ्री है आप लोगों के लिए। तो जैसा यूट्यूब पे होता था, बस आप वेबसाइट के थ्रू यूट्यूब पे जाएंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपको भी टाइम बचेगा, आपको ऐसे वीडियोस ढूंढने नहीं पड़ेंगे कि सर laws of motion का वीडियो नहीं मिल रहा है या ये नहीं मिल रहा। यहां सारे वीडियोस अवेलेबल है, ठीक है। तो एक बार वेबसाइट आके जरूर विजिट कीजिएगा। अपार्ट फ्रॉम दिस, आप अगर चैनल पे नए हैं सो मेक श्योर वो जो लाल बटन है जिसपे सब्सक्राइब लिखा है उसको दबा दो अभी के अभी। उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए सो दैट कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो। ओके, अपार्ट फ्रॉम दिस अपने दोस्तों तक इस सेशन को जरूर पहुंचाइए, उनको बोलिए कि भाई अगर जेई की प्रिपरेशन करनी है तरीके से तो Magnet Brains आके ज्वाइन कर लिए, क्योंकि यहीं पे प्रॉपर तरीके से जेई की प्रिपरेशन हो रही है और जगह पे आपको ऐसी चीजें नहीं मिलेगी, ठीक है। Up to the advance level मैं आपको प्रिपेयर कराऊंगा जेई की। अपार्ट फ्रॉम दिस सेशन पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा। और बस इतनी ही कहानी आज के इस सेशन के लिए। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। All the very best.